बिस्मेले रह्मान रहीम, अस्सलामों अलेकुम नाजरीन, कैसे आप लोग मीदिया आप सब अच्छे होंगे और खुशाल होंगे, मैं हूँ शिवानी, मैं हूँ कुनाल, वेलकम गाईज, अमारे इस चैनल पर जिसका नाम है कपल वाला रियक्शन, गाईज, आज की वीडियो हिदाया पोर्टल इंजीनियर मौमद अली मेजा चैनल से है, और वीडियो का टाइटल है मासूम बच्ची, आज तेरा दिन है, तू बोल, बाई इंजीनियर मौमद अली मेजा, तो काफी ही ज़दा में क्या से इमोशनल लग लग रही है वीडियो ओर इमोशनल वीडियो है और बच्ची से पूचा जा रहा है कि आज तुभारा दिल है, तूम बोल, तो मेरे इसाब से ये मेभी अला पूछ सकते हैं, कयामत के दिन, अल्ला पूछ सकते हैं बच्ची से, कि आज तुम्हारा दिन है, तुम्छा रही को झूल्म हुआ है, उस कि उस जिन्दा बच्ची से पूछा जाएगा जिसे जिन्दा दफना दिया था उसके माबाप ने आपको पता है अरब के लोग बच्ची की पेदाइश से वो नफरत करते थे और आज तक यह नहीं हमारे सब कॉंटिनेट के मौशरे में वो फरसूदा नजरियात चल रहे हता क कि मुसल्मानों के हाँ भी जाएगा हिंदों के हाँ तो बहुत ज्याद है आठ से पंद्रा साल पहले की आलमस रपोर्ट है बीबी सी की कि अंडिया के अंडर रोजाना तीन हजार बच्ची ते दुरान मार दी जाती थी तीन हजार रोजाना जाहर है कोई एक अरब से बाद औरतों से ज्यादा होगी है तीन हजार बच्ची आज भी वोई चीजें चल रही है और हमारे भी सब कॉंटिनेंट के माशने में आप पंजाब के माशने में तो बिल्खुस देख ले कि बच्ची की पिदाइश को एक निटोरियस चीज समझा जाता है माँ के हक में भी अखलाद के या निए इतबार से बाप के हक में और वो सासें जो खुद फीमेल जेंडर से तालुक रखती है वो अपने पोती के पैदा होने के पर नाखुश हो रही होती है हलाके उन्होंने भी सोचा कि क्या वो खुद मर्द थी वो अगर फीमेल पैदा हुई है तो ठीक है लेकिन उनके बेटे के हाँ अगर कोई बच्ची पैदा होगी है तो खलाद है इतने ये बुरी ट्रेडिशन ये लादा बात है कि बात में जब बच्चे बड़े होते हैं तो बच्चों की विरा से उलाद कि जो बच्चों की जेंडर है उसकी पॉर्शन की विरे से माँबाप जो ज़िल हो रहे होते हैं और बच्चीों की विरे से वो सुखी होते हैं ये लादा बात है ज्यादातर हमने यही देखा तो अल्ला तरह मत्ला किया दिन उस बच्ची को जिन्दा करके اللہ تعالیٰ उससे पूछेगा विएयी रम मिन उतिलत उतिलत तुझे किस गुना के सबब कतल किया गया था कितनी लदीफ गुफटगू है कि कतल करने वाले से नहीं पूछा जा रहा बलके बच्ची से पूछा जाएगा कि मासूम बच्ची आठ तेरा दिन है तुबॉल कि किस चुन के बदाश में तुझे कतल किया था तेरे माँबाब ने तुम मासूम बच्ची को अल्ला ताला बिसिकली उसे होसला वजाई फर्मा रहा होगा कि आठ दिन ने तुझे बदरा दिलाए गया कितने सहाबा थे जिन्हों ने इमान लाने से पहले कुफर की हालत में इस तरह के जराइन किये रहते और अल्ला तुम लाने के सबब उनकी इन बुराओं को माफ किया कि ये एक वाकियात है जो आप सुनते रहते है बारल ये बहुत बड़ा जुर्म है आज भी ये बात modern दोर में जो इससे related चीज़ है जिसको डिसकस करने की दुरूरत है नेट के उपर आपको शेरोशेरी की फार्म में भी ऐसी नजबे मिलेगी सेयुना दाहिया कल्बी रुदी आल्ला नों के बारे में कि उनकी एक छोटी सी बच्ची थी जो उन्होंने दफना दी थी और जब वो इसलाम कबूल करने के लिए है तो उन्होंने पूरा बड़ा रिक्त अंगेज वाक्या है वो इनसान बियान भी नहीं कर सकते तो वो बियान करके का यारसुल्ला मुझे क्या ये मेरा गुना भी माफ हो जाएगा तो अल्ला के नभी लिसलाम ने फरमा है कि इसलाम पिशले सारे खुनाओं को माफ कर देता बारल आज के दोर के इत्मार से इसमें अबरत ये है कि अल्ला के शुकर है इसलाम की बरकत से लोग कमस कम बच्चियों को दफनाते तो नहीं लेकिन प्रिगनेंसी के दुरान जाय कराना भी किसी ना किसी दर्जे में उसी जुम के अंदर फाल करता है प्रिगनेंसी इडेंटिफाई होगी इवन इडेंटिफाई ना भी होई हो कि ये मेल है ये फीमेल उससे पहले भी आप ये काम कर नहीं सकते एक उलाग को कतल करने के जुम्रे में आता है और कुरान एकीम में बड़ी सक्ती से इसकी मजब्मत है सुरह बनी इसराइल में तो अल्ला तर ने बिल्कुल एक उपन फलस्वा बियान किया कि मत कतल करो उलाग को मुफलिसी के डर से तुमें भी हम रिस्क देते हैं उसको भी हमी रिस्क देंगे बेशक उनका गुना बहुत बड़ा जुर्ब लोग इन चीजों को हलका जान रहे होता है पिर डॉक्टरों से मश्वरा करते हैं हमें भी कभी बाद उकात राप्ता कर रहे होता है जी वो पताएं जी वस बो जी यह वो गया जी यह मजबूरी है अभी जनाब चालिस दिन पूरे नहीं हुए फलान ही हुए यह नहीं हुए उन्स पता चल गए प्रिग्टेंसी ठेर किये चाहे वो एक दिन की भी है हाँ उससे पहले अगर कोई बंदा वक्फे की कोई सूरतियाल पैदा करे तो वो तो जाहिज है मेरे इसके बुखारी मुस्लिम की आदीश की रोशनी में आप फैमली प्लैनिंग लिखे यूट्यूब पे और मेरा नाम लिखे तो आप क्लिप खुल के सामने आजाए तो यह आज उसकी मौडर्न फार्म यह के लोग प्रिग्डेंसी जाया ना करवाएं यानि लेकिन जो है वो जब इडेंटिफाई हो जाय तो पता चले के फीमेल है तो फिर उसक्ष जाय करवा दे या उससे पहले भी करवाएं यह एक मौडर्न फार्म है तो यह भी उसी तरीके से वो कबरस्तान पहाड़ी के उपर मैंने वो देखा हुए कबरस्तान मक्के के अंदर मुझूद है जहां पर बच्चियों को जिन्दा दरगोर किया करते हैं अब चूंके मस्जदे हराम की तोसी हो चुकी है लहादा वो तकरीपन आल्मोस मस्जदे हराम के करीब ही अगर इसल्म की बाकियात मुझूद है जोनोंने मक्सूस किया वा था जहां पर बच्चियों को जिन्दा दरगोर किया है आप देखें आज यही इसल्म के उपर इतरास किया जाता है कि इसल्म बेसिक हुमन राइट्स को और और ओर्तों के हुकूद को जो है वो दबाता है अलकि कितना बड़ा सबूत है कि हुमेनिटी को इस बड़ी लानस से निजात ही इसलाम ने दिलाई है आज भी आप देख ले जो इसलाम ने औरतों को इज़त दी है किसी और माशरे ने ने दी इसलिए आप देखें जब गैर मुस्लिम औरते मुसल्मान होती है आप उनके इंटर्वियू सुने तो वो आप बता है इस वक जो गैर मुस्लिम मुसल्मान हो रहे हैं ना उन में 67% औरते है और 33% जो है वो मर्द है औरते कहती हम स्क्यूर फिल कर रही है हमें तो इसलाम में आकर पता चला है कि औरत की इसलाम में वहां गोरे तो मत अब जो गोरों के मुलक में तो गोरीया तो तरस जाती है कि उनको कोई मुखलिस खामन मिले और यहां पर मिल जाते है इसलाम की में रसला खामन क्या खुलाम मिल जाते है कितनी इसलाथ है और औरतें जिसना इसलाब बुड़ी होती है और जब माँ बन जाती है तो आप देख लें हमारे सब कॉंटिनेंट के माश्रे में कितनी हिज़त है चांद एक मिसाले आप एक निटोरियस देंगे ओवराल तो एक वर्थ है ना इसलिए यहां जो गहर मुस्लिम अौटे मुसल्मां होती है वो इसी चीजों को अप्रिशेट करते हैं आप मुसल्मां और पुरी जिन्ही इस पे कायल करते हैं के वो नकाब करें और गहर मुसल्म ऑौते ही हिजाब शुरू कर देती है और आप उनके इंटर्वियू सुनें वो आपको फुद बीबीसी इंटर्वियू कर चुकिया उनसे CNN पे आया है वो कहता है उन्होंने डिफेंड किया पूरा पूरा निकाब करके ओरतें बैठी है और कोई जाइल ओरतें नहीं पड़ी लिखिये ओरतें बलके आप यूट्यूब पे एक डिबेट है गालबन एक फ्रांस में एक मेकैनिकल इंजिनियर थी वो औरत जो मसल्मान हुई उसने पूरा काला निकाब और पूरा बुरका किया हुआ आप उसी तरब उन्होंने मसल्मान मुल्क की ऐक बाल क्कोल के मसल्मान औरत बठाई भी थी और डिबेट ये ओरूरी थी कि बुरका जरोरी है ऐे नहीं और जूरे पूरा थे बुरका बुरके को डिफेंड कर रही थी और जो प्यदाशी मुसल्मान है कुछ भी है तेरे मुसूरती देखिये कि औरत की इज़त है वरना हम जब इस तरही फिरती थी तो हमें हर कोई कुमाडरी की तौर पे देखता था आज हमने निकाब किया होता है तो कबसकम हमें एक कुमाडरी की तौर पे तो पेशनी किया रही इसलाम के अंदर इज्जत है एक और तो क्यामत वाले दिन अल्ला ताला फिर उस बच्ची से पूछे गा जिसे तफना दिया गया था जिन्दा या कतल कर दिया गया था अगर इसका लिंक होगा ना तो प्लीज जरूर बताना कि फ्रांस की में जो एक मेकनिकल इंजेनियर थी उसका किसी मुस्लिम लेडी से वो डिबेट हुआ था अगर उसका अगर आपको थोड़ा आइडिया हो या लिंक कुछ हो ना तो प्लीज आप किसके कमेंट में बता देन या आप हमें मेल कर देना किसी भी हो तो और एक उस वीडियो का भी बताईएगा जो नो ने बताया कि पहाड़ी के ओपर वो जगाती अभी वो बनाई हुए है उन बच्चेयों की मस्धित अलहराम के पास में एक वो जगा है जहां पर पहले लड़कें को जिंदा दफना द होता होगा रूप आप जट्यों की बंदे की यह सोच कि कितना बड़ा जुल्म है और कितने सहाबा ऐसे हैं जिन्होंने ये काम किया था उसके बाद इसलाम को बूल किया बट देखो अल्ला का करम की उनको माफ कर दिया गया बिल्कुर हलागी हमने एक और वीडियो करी थी क कि 367 मुसलिमों को मारने के बाद मैंने इसलाम को बूल किया उसने भी काफी लोगों ने बताया था कि अगर उन्हों चलो पहले कुछ भी किया उन्होंने पहले बट एक वारी उन्होंने इसलाम अगर को बूल कर लिया तो अल्लाह माफ कर देते हैं तो यह चीभी बता है हला कि तुम्हारा क्या कसूर था तुम्हें क्यो मार दिया क्या तो तब वो बच्ची बोलेगी मुझे क्यो मारा तो तब वो वैसे निक बच्ची छोटी होगी तो उसके मुझे जुबान भी होगी सब कुछ होगा और अग्या कि वो बोलेगी कि क्या बात थी क्यो मारा हूं या कि reason के वैसे मारा मा ने मारा, बाप ने मारा, दोनों ने मिल के मारा या क्या हुआ, क्या हुआ, वो सब कुछ बताएगी तो उस time से डरना चाहिए हम सब लोगों को ना ऐसा करम करने से पहले इवन ये अब तक हो रहा है मतलब तो जो लोग कैसे नगा करेंगा नगा थ hack लिएगा पृंठ का रेशो जादा है और लेड़ीस कम होती है सेरफ कुछ कुछ गिनी चुनी कंट्री हैं जहाँ हम पर फिमेल का रेशो जादा है आएग प हिक रश्या जहां फिमेल का रेशो जजादा है у हम तो नहीं होग लहां पर जिस लेडी का लोरा है उसके सास ससूर में से इन लोस मेंसे कोई अंदर जाही नहीं सकता है बेले ही वह permission दे, कोई permission दे, वह अंदर जा ही नहीं सकता, यह कानून है, और husband भी नहीं जा सकता, अगर उसकी wife permission दे, की मेरे husband को बुला लो, तो by chance और husband को बुलाएंगे, द्रवाइस वह भी नहीं, काफी जगा पे क्या होता है, कि husband को भी आलाओ करते, उसरब लेडीस लेडी होता है यह एक जौर मैं आगर आप पूछ भी निसकतें अधर भैस पुलीस आखे आपको पकड़ ले जाए कि यह तो चलो अच्छी बात है प्रिषएट करने वादिया कि आप पूछ नहीं सकते बच्छे का लिंग क्या हैев כ्या और डेना लड़का हो डड़की हो सब अल्ला क जाहिए और फिर Allah का उन पर उनके उपर वो करो मता है कि उनको बेटा दे देने हैं बिल्कुल और तो क्या काफी लोगों की सोच अपतानी क्या होती है थोटा ना गरों में जो बोड़े होते हैं जो दादादी या जो भी बुजूर्ग होते हैं की सोच क्या होते हैं कि हमारे लोग कूल चलाने वाला नहीं है हमारे वंश को आगे बढ़ाने वाला नहीं है तो तो एक सिंपल सी बात है, हम डिनसार की ओलाद तो है, नहीं हो, हम इंसानी है, हमारी अगर कोम, हमारी अगर नहीं बढ़ेगी, तो किसी ओर की बढ़ जाएगी, घतम तो नहीं होगी इंसानियत, अटलीस्ट मतलब वो इतने जादा अनात बच्चे है, उनको सोचो क्या होगा, या तो हम रेर हों कि बाई पुछी दुनिया में सिरफ यह दो ही बच्चे है, बागी साब लागे, यह दो लागे, तो फिर दिक्कत है, या इतने 7-8 बिलियन पता नहीं कितने अरब लोग है, अ उसमें से किसी कुछ की अगर नहीं बढ़ी आगे तो क्या हो गया, बाकियों की तो बढ़ी रही है, खतम तोड़ना हो जाएंगे इंसाना, अल्ला की नजर में तो वो बंदा सही है, मतलब उसको क्या दिखाना, क्या शो करना कि अपना हमने इस परिवार को बढ़ाना है, ज तो ऐसा नहीं है, तरसानी चाहिए, जो अल्ला दे दे खोश हो के, ये तो अल्ला ने कॉंटिटी बनाई हूई है, किसको क्या कर देना, किसको क्या नहीं देना, इसमें इंसान का कुछ निचल सकता, जो मिल जाएं लागी मज़िस समझ के लिए जिये, तो चलते हैं गाइस, हिदाया पोर्टल इंजिनियर मुहमद अली मिर्जा चानल से दिये वीडियो आप इनकी चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा और साथ ही आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको वीडियो चा लगे तो लाइक कीजिए, कॉमेंस कीजिए और शेयर कीजिए तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए अलाफिस